आठ नवंबर 2022 को पूर्ण चंद्र ग्रहण दिखा था और उससे पहले अक्टूबर में आप लोगों ने आंशिक चंद्र ग्रहण देखा होगा। देखिए, हम लोग यहाँ पौराणिक कथाओं पर नहीं जाएंगे, पौराणिक मतों पर बात नहीं करेंगे, हम लोग वैज्ञानिक आधार को देखेंगे कि चंद्र ग्रहण या सूर्य ग्रहण होता क्या है और क्यों होता है। इस पर एक सामान्य चर्चा हम लोग कर लेंगे और बहुत सारे डाउट, बहुत सारे सवाल आप लोगों के दिमाग में इस टॉपिक से संबंधित रहते होंगे, उन सब के जवाब भी आप लोगों को मिल जाएंगे। देखिए, पूर्ण सूर्य, पूर्ण चंद्र ग्रहण हो गया ये, ये आंशिक चंद्र ग्रहण, और ये आप देखेंगे खंड छाया, तीन तरह के आप लोग देखते हैं। और आप देख लीजिए यहाँ और कुछ आप लोगों को दिखाई दे रहा है, कुछ चित्र भी दिखाई दे रहे हैं, पूर्ण चंद्र ग्रहण, आंशिक चंद्र ग्रहण और मांद चंद्र ग्रहण के नाम से भी इसे जानते हैं आप लोग। तीन तरह के आप लोगों को देखने को मिलेंगे। और आप देखिए ये सौर मंडल है, इसमें आप लोगों को सूर्य भगवान देखने को मिलेंगे बीच में। उसके बाद आप देख रहे हो कि, कि इसमें आप लोगों को बुध ग्रह देखने को मिल रहा होगा, फिर शुक्र ग्रह देखने को मिल रहा होगा, फिर ये हमारा पृथ्वी देखने को मिल रहा होगा, उसके बाद मंगल ग्रह, बृहस्पति ग्रह, उसके बाद शनि पर आ जाइए, फिर यूरेनस पर आ जाइए और फिर नेपच्यून पर आ जाइएगा। यानी कि सूर्य के बाद आप देखिए बुध और शुक्र, और उसके बाद हमारा पृथ्वी पड़ता है। क्या पड़ता है? पृथ्वी आता है। और सूर्य ग्रहण की स्थिति भी देख लेंगे कि वो क्यों पड़ता है। तो हाल ही में 8 नवंबर 2022 को पूर्ण चंद्र ग्रहण देखा गया है और इसके पहले भारत में अक्टूबर 2022 में आंशिक सूर्य ग्रहण देखा गया था। और सुपर मून की बात करें अगर हम लोग, तो ये सुपर मून क्या होता है? सुपर मून क्या होता है? देख लीजिए, एक पिक्चर आपको सुपर मून की दिख रही होगी। तो यह उस स्थिति को दर्शाता है जब चंद्रमा अपनी कक्षा में पृथ्वी के सर्वाधिक निकट और साथ ही पूर्ण आकार में होता है। इसे आप लोग क्या कह देते हैं? Super moon. और चंद्रमा पृथ्वी का उपग्रह है, ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। चंद्रमा द्वारा पृथ्वी की परिक्रमा किए जाने के दौरान एक समय दोनों के मध्य सबसे कम दूरी रह जाती है और इस सबसे कम दूरी वाले क्या कहते हैं? उपभू कहते हैं। और कहा जाता है जब दोनों के मध्य सबसे अधिक दूरी होती है तो उसे क्या कहते हैं? अपभू कहते हैं। ये आप देखिए प्रीलिम्स में अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, सिविल सर्विस या स्टेट PCS की या वनडे एग्जाम की, तो उसमें इस तरह के क्वेश्चंस पूछ लेता है। उपभू क्या कहते हैं, अपभू क्या कहते हैं, जब चंद्रमा और पृथ्वी के बीच सबसे कम दूरी हो उसे क्या कहते हैं।
और जब सबसे ज़्यादा दूरी हो दोनों के बीच उसे क्या कहते हैं। अब मान लीजिए कि ये पृथ्वी है और ये चंद्रमा, आप देखिए इनके पास अगर पृथ्वी के पास रहेगा चंद्रमा तो इसे उपभू कह देते हैं, और जब और खिसक जाएगा तो आप देखेंगे क्या कह देंगे, इसे अपभू कह देंगे। और पूर्ण चंद्रमा पृथ्वी से कम से कम दूरी के बिंदु पर दिखाई देता है और इस समय यह न केवल अधिक चमकीला दिखाई देता है बल्कि सामान्य पूर्णिमा के चंद्रमा से भी बड़ा होता है। और नासा की अगर हम लोग बातें माने, नासा आप देखिए अंतरिक्ष अमेरिकी अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी है नासा, और इसकी स्थापना की अगर हम लोग बात करें तो आप देखेंगे कि उनतीस जुलाई उन्नीस सौ अंठावन में इसकी स्थापना हुई थी। वॉशिंगटन डीसी यूएसए में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। और हमारी अंतरिक्ष एजेंसी यानी कि भारत की अंतरिक्ष एजेंसी क्या है, ISRO, Indian Space Research Organisation. और इसकी स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी। बेंगलुरु में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा। तो नासा की अगर हम लोग बात माने तो ये कहता है सुपर मून शब्द वर्ष उन्नीस सौ उन्यासी में ज्योतिषी रिचर्ड नॉल द्वारा दिया गया था और एक सामान्य वर्ष में दो से चार पूर्ण सुपर मून और एक पंक्ति में दो से चार नए सुपर मून हो सकते हैं। ये किसने कहा है? रिचर्ड नॉल ने। और ये आप देख सकते हैं। फिर आपके मन में आता है चंद्र ग्रहण क्या है, तो चंद्र ग्रहण तब होता है जब पृथ्वी की छाया चंद्रमा पर पड़ती है और इस दौरान सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा एक दूसरे के बिल्कुल सीध में होते हैं और यह घटना केवल पूर्णिमा के दिन ही घटती है। अब आप देखें कि पृथ्वी और चंद्रमा के बीच में एक तरह से आप देखिए सूर्य भगवान आ जाए तो आप देखेंगे इसे आप लोग चंद्र ग्रहण कह देते हैं, सामान्य सामान्य परिभाषा हो गई इसकी। और सर्वप्रथम चंद्रमा प्रेनुम्बा पेनुम्ब्रा की तरह चला जाता है और पृथ्वी की छाया का वह हिस्सा जहां सूर्य से आने वाली वाला संपूर्ण प्रकाश अवरुद्ध नहीं होता है और चंद्रमा के भूभाग का वह हिस्सा सामान्यतः पूर्णिमा की तुलना में धुंधला दिखाई देगा। और उसके बाद चंद्रमा पृथ्वी की कक्षा या पृथ्वी छाया में चला जाता है और जहां सूर्य से आने वाली वाला प्रकाश पूरी तरह से पृथ्वी के कारण अवरुद्ध हो जाता है। और इसका मतलब है कि पृथ्वी के वायुमंडल में चंद्रमा की डिस्क द्वारा परावर्तित एकमात्र प्रकाश पतले ही पहले ही वापस ले लिया गया है और या परिवर्तित किया जा चुका है। यह आप देख लीजिएगा। पूर्ण चंद्र ग्रहण, पूर्ण चंद्र ग्रहण तब होता है जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच स्थित होती है और पृथ्वी की छाया चांद पर नहीं, चांद पर पड़ती है। किसकी? पृथ्वी की छाया चांद पर पड़ती है, सूरज की नहीं पड़ती है, ठीक है। और इस दौरान चंद्रमा की पूरी डिस्क पृथ्वी की कक्षा या पृथ्वी छाया में होती है और इसीलिए चंद्रमा लाल ब्लू मून ब्लू मून दिखाई देता है। और रैलिक प्रकीर्णन नामक घटना के कारण चंद्रमा लाल रंग का होता है। ये भी क्वेश्चन आपसे पूछ ले कि चंद्रमा लाल रंग का क्यों होता है, तो रैलिक प्रकीर्णन के कारण।
रैलिग विकिरण का मतलब क्या होता है? तरंग दैर्ध्य में परिवर्तन के बिना किसी माध्यम में कणों द्वारा प्रकाश के विकिरण से है और यही कारण आकाश नीला दिखाई देता है। और ग्रहण के दौरान चंद्रमा लाल हो जाता है और इसलिए क्योंकि इस तक पहुंचने वाला सूर्य का विकास पृथ्वी के वायुमंडल से होकर गुजरता है और धूल या बादलों के कारण सूर्य की रोशनी में विकिरण के कारण यह लाल रंग का दिखाई देता है। और नासा यानी कि National Aeronautics and Space Administration के अनुसार पूर्ण चंद्र ग्रहण औसतन हर डेढ़ साल में एक बार होता है। आंशिक चंद्र ग्रहण, जब चंद्रमा और सूर्य के बीच पृथ्वी आ जाती है एवं वह सूर्य से चंद्रमा पर आने वाले प्रत्यक्ष प्रकाश में बाधा डालती है और यह छाया बढ़ती जाती है और फिर चंद्रमा को पूरी तरह से ढके बिना कम हो जाती है। इसी को क्या कहते हैं? आंशिक चंद्र ग्रहण। फिर आप देखिए पेनुम्ब्रल चंद्र ग्रहण, इसमें चंद्रमा पृथ्वी के पेनुम्ब्रा या इसकी छाया के बाहरी भाग से होकर गुजरता है और इसमें चंद्रमा इतना धुंधला हो जाता है इसे देख पाना मुश्किल हो जाता है। देखिए यहाँ आप लोग देख रहे होंगे ये इस तरह की बात हो रही है, ठीक है। सूर्य ग्रहण किसे कहते हैं? तो जब पृथ्वी और सूर्य के मध्य चंद्रमा आ जाता है, देखिए आप मान लीजिए कि आप देखिए ये पृथ्वी है और ये आपका सूर्य भगवान है, इसके बीच अगर चंद्रमा आ जाए तो आप देखेंगे क्या होगा, सूर्य ग्रहण कहेंगे आप लोग, सूर्य पृथ्वी तक नहीं पहुंच पा रहा है, ठीक है। जब पृथ्वी और सूर्य के मध्य चंद्रमा आ जाता है तब सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक नहीं पहुंच पाता है और पृथ्वी की सतह के कुछ हिस्से पर दिन में अंधेरा छा जाता है और इस स्थिति को सूर्य ग्रहण कहते हैं। और पृथ्वी ग्रह है और पृथ्वी के पास आप देखते हैं कि कोई अपना एक तरह से ऊर्जा नहीं है, अपने आप वो उसे रोशनी नहीं मिलती है, सूर्य भगवान से हम लोग रोशनी प्राप्त करते हैं, समझ रहे हैं आप लोग? तो उसी की बात हो रही है। और एक बात एक तरह से आप लोग ले लीजिए, मान लीजिए कि सूर्य भगवान को आप लोग क्या ले लीजिए, एक बल्ब ले लीजिए, सी एल ई डी ले लीजिए, ठीक है, क्या ले लीजिए, एल ई डी ले लीजिए। और मान लीजिए कि देखिए ये आपका सूर्य भगवान हो गया, यानी कि एल ई डी लगी हुई है, नीचे मान लीजिए पृथ्वी हो गया ये, ठीक है, और बीच में आप मान लीजिए कि कोई ऐसी चा मतलब आप सोचिए प्लेट रख दीजिए कि ऊपर एलईडी का बल्ब का उजाला पृथ्वी यानी कि नीचे धरती पर ना पड़े तो यहाँ अंधेरा हो जाएगा, समझ रहे हैं आप लोग? तो इसी को आप एक तरह से सूर्य ग्रहण कर देते हैं, यानी कि सूर्य का यानी कि एलईडी का उजाला पृथ्वी यानी कि यानी कि धरती पर नहीं पड़ रहा है, ठीक है, ये आप लोग याद रखिएगा। और इसमें भी पूर्ण सूर्य ग्रहण होता है। पूर्ण सूर्य ग्रहण तब होता है जब पृथ्वी, सूर्य और चंद्रमा एक सीधे रेखा में होते हैं, बिल्कुल एक सीधे रेखा में, और इसके कारण पृथ्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा छा जाता है। और इस घटना के दौरान चंद्रमा सूर्य की पूरी सतह को ढक लेता है। कौन? चंद्रमा। और जब चंद्रमा सूर्य की वलय की पूरी को पूरी तरह से ढक लेता है तो सूर्य का केवल कोरोना दिखाई देता है।
और इसे पूर्ण पूर्ण सूर्य ग्रहण इसलिए कहा जाता है क्योंकि ग्रहण के अधिकतम बिंदु समग्रता के मध्य बिंदु पर आकाश में अंधेरा छा जाता है और तापमान गिर जाता है। और आप देखते हैं पुराणों में अलग अलग कहानी की ये निगल लेता है, वो निगल लेता है, उस पर आप जाइए नहीं, उस पर अगर आप लोगों को पढ़ना है तो धार्मिक ग्रंथ पढ़िए। वलयाकार सूर्य ग्रहण ये क्या है? तो इसमें आप देखेंगे वलयाकार सूर्य ग्रहण तब होता है जब चंद्रमा पृथ्वी से दूर होता है और इसका आकार छोटा दिखाई देता है। इसका, इस दौरान चंद्रमा सूर्य को पूरी तरह से नहीं ढक पाता है और उसमें केवल कुछ हिस्सा दिखाई देता है। इसे आप लोग वलयाकार सूर्य ग्रहण कहते हैं। चूंकि चंद्रमा पृथ्वी से बहुत दूर है इसलिए यह सूर्य से छोटा दिखाई देता है और सूर्य को पूरी तरह से ढक नहीं पाता है। और नतीजन चंद्रमा एक बड़ी चमकदार वलय के ऊपर एक अंधेरे वलय के रूप में दिखाई देता है जो चंद्रमा के चारों ओर एक रिंग जैसा दिखाई देता है। आंशिक सूर्य ग्रहण, आंशिक सूर्य ग्रहण तब होता है जब सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा गुजरता है, लेकिन सूर्य और चंद्रमा और पृथ्वी पूरी तरह से एक साथ नहीं होते हैं, तो उसे आंशिक सूर्य ग्रहण करते हैं। सूर्य का केवल एक हिस्सा ही ढका हुआ दिखाई देता है और जिससे यह चंद्राकार आकार का दिखाई देता है सूर्य। और पूर्ण या वलयाकार सूर्य ग्रहण के दौरान चंद्रमा की आंतरिक छाया से आच्छादित क्षेत्र के बाहर लोगों को आंशिक सूर्य ग्रहण दिखाई देता है, पूरी तरह से नहीं दिखाई देता है। मिश्रित सूर्य ग्रहण, पृथ्वी की सतह की वक्रता के कारण कभी-कभी ग्रहण के चरण वलयाकार और पूर्णतः ग्रहण के परि-, के बीच परिवर्तित हो सकता है, क्योंकि चंद्रमा की छाया दुनिया भर में दिखाई देती है और इसी को आप लोग मिश्रित सूर्य ग्रहण कह देते हैं। ये आप लोग देख लीजिए, एक आकृति भी आपके सामने है तो इसे भी देख लीजिएगा, ठीक है। तो ये सामान्य एक तरह से आप देखिए जानकारी है और भूगोल आप लोग पढ़ते हैं, और अगर आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं, स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हैं, तब तो आप लोग एक काम और करिएगा, आप लोग NCERT बुक्स पढ़िएगा और ये बड़ो मतलब और सम, समझ में आ पाएगा आपको, और एक बेस मजबूत होता है NCERT बुक्स पढ़ने से, और होता कुछ नहीं है, बस समझ में आता है। मुझे लगता है आ गया होगा समझ में, तो अगर नहीं आया है तो अभी भी बताइएगा कहाँ क्या प्रॉब्लम बनी हुई है, उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे। सूर्य का मतलब आप सोचिए, सूर्य ग्रहण का मतलब सीधा सा है सूर्य भगवान और पृथ्वी के बीच आपका चंद्रमा आ जा रहा है, और चंद्र ग्रहण का मतलब है कि सीधे सूर्य भगवान और, और आप देखेंगे चंद्रमा के बीच पृथ्वी आ जा रही है। तो इस तरह से आप लोग याद रखिएगा, ठीक है।